नमस्ते बच्चों, आज मैं Ammu, Ammu&You चैनल पर आप सबको पंचतंत्र की एक बड़ी प्यारी कहानी सुनाने आई हूँ। कहानी का नाम है घमंडी ब्राह्मण। आइए सुनते हैं और सीखते हैं कि घमंड का फल हमेशा बुरा होता है। और क्या कोई और सीख है? कहानी के अंत में आपको पता चलेगा। तो बहुत समय पहले की बात है जब Gurukul प्रथा हुआ करती थी। Gurukul प्रथा अर्थात बच्चे गुरु के आश्रम में जाकर सालों साल रहते थे और गुरु से सब कुछ सीखते थे। वो गुरु के खिलाफ कोई भी बात नहीं कर सकते। आज्ञाकारी शिष्य बनकर गुरु की सभी आज्ञाओं का पालन करते और सारी सीख लेते। इसको Gurukul प्रथा कहते हैं। तो चार ब्राह्मण Gurukul समाप्त करके अपने घर की ओर जा रहे थे। उनकी शिक्षा हो चुकी थी और उन्होंने अपने गुरु से बहुत ही विचित्र सीख हासिल की थी, जिससे कि वो बहुत ही सिद्धि वाले काम कर सकें जो कि साधारण मनुष्य न कर पाए। उनमें से उन चार लड़कों के नाम थे Arun, Pawan, Pravin और Gorukhi. तीन ब्राह्मण को Arun, वरुण और Pravin को ये सिद्धियां प्राप्त हो गई थी, लेकिन Gorukhi इन सिद्धियों को न प्राप्त कर पाया था। तीनों इसका मजाक उड़ाते कि तुम कैसे बेवकूफ हो, लेकिन Gorukhi के पास कुछ ऐसा था जो उन तीनों के पास नहीं था। वो था सामान्य बुद्धि, जिसे हम अंग्रेजी में common sense कहते हैं, सामान्य तत्पर बुद्धि। तो चारों ब्राह्मण जंगल में जाने लगे। जाते जाते अचानक उन्होंने देखा कि किसी जानवर की हड्डियां बिखरी पड़ी हैं। तीनों ब्राह्मण बोले, अरे ये तो हमारी शिक्षा को आजमाने का मौका मिल गया है, चलो अपनी अपनी शिक्षा आजमाते हैं। तो Arun बोला, मैं अपनी विद्या से इन सब हड्डियों को जोड़ता हूं, और मंत्र उच्चारण करने लगा और धीरे-धीरे वो सारी हड्डियां एक साथ होकर एक कंकाल का रूप ले ली। सबने देखा एक बड़ा सा कंकाल, बड़े से प्राणी का कंकाल पड़ा है। उसके बाद वरुण ने कहा, अब मेरी बारी है, और उसने मंत्र उच्चारण किया और उस कंकाल के ऊपर मांस और खून डालकर उसको एक मांस, हड्डी मांस का प्राणी बना दिया। और सबने देखा, अरे ये तो एक बड़ा ही भयंकर, भयानक सिंह का रूप ले लिया है। सब बड़े खुश हो गए कि उनकी विद्या तो बहुत काम कर रही थी। Pravin ने बोला, अब मेरी बारी है, मेरी विद्या का कमाल देखो, मैं इसमें प्राण फूकने वाला हूं। तुरंत Gorukhi चिल्लाया, अरे रुको रुको, ये क्या करने जा रहे हो? अगर इसमें तुमने प्राण फूक दिया तो ये सिंह जीवित होकर हम सबको खा जाएगा। अरे चुप रहा मूर्ख, पता नहीं कुछ भी बोलता रहता है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, अपनी बुद्धि अपने पास रखो। ऐसा कहकर Pravin मंत्र उच्चारण करने लगा। Pravin के जैसे जैसे मंत्र उच्चारित हो रहे थे, वैसे वैसे उस प्राणी में जान आने लगी और पूरी जान आकर वो एक बड़ा सा सिंह के रूप में खड़ा हो गया। और खड़े होकर बच्चों क्या किया, जोरों से लगाई दहाड़ और कूदा उन सब के ऊपर। अब Gorukhi जब Pravin मंत्र उच्चारण कर रहा था, Gorukhi चुपचाप वहां से खिसक कर पास के एक ऊंचे पेड़ की डाल पर जा बैठा था। Gorukhi तो ऊपर था। इन तीन ब्राह्मण युवकों को वो सिंह एक बार में गटक गया। अब Gorukhi तो ये सब देखकर रोने लगा कि तीनों दोस्तों को ये सिंह खा गया है। खाकर जब सिंह वहां से चला गया, Gorukhi बोला, चाहे अपनी मूर्खता का फल इनको मिला, लेकिन तीनों ने अपनी जान गंवाई। बहुत दुखी होकर Gorukhi नीचे आया और उन तीनों मित्रों की लाश के पास खड़े होकर वो अपने गुरु से प्रार्थना करने लगा। आंखें बंद कर उसने पूरे दिल से प्रार्थना की कि हे गुरु, आप मेरे दोस्तों के प्राण वापस कर दो। गुरु तुरंत प्रकट हुए और बोले, बेटा, मैं इनमें से सिर्फ एक के प्राण वापस ला सकता हूं, बोलो किसके प्राण मैं फूंकूं? Gorukhi जल्दी से उनके पैरों पर गिरकर बोला, गुरुजी आप Pravin को जिंदा कर दीजिए, क्योंकि Pravin में वो सिद्धि है कि वो किसी के, अ, अ, ज-, किसी के शरीर में जान फूंक सकता है। गुरु ने कहा तथास्तु। मंत्र उच्चारण किए और Pravin आंख मलता हुआ उठकर बैठ गया। जैसे ही उसने देखा उसके बाकी दोनों दोस्त मृत पड़े हैं, उसको सब बातें याद आ गईं। उसने जल्दी से मंत्रोच्चारण किया और मंत्रोच्चारण करते ही उसके बाकी दोनों दोस्त भी जीवित हो उठे। तब तीनों ने, Arun, वरुण और Pravin ने हाथ जोड़कर Gorukhi से क्षमा मांगी, अपने मूर्खता की क्षमा मांगी और उसका मजाक उड़ाने की क्षमा मांगी। और उन सब ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीख ली कि कभी भी अपनी शक्ति का प्रयोग बिना सोचे समझे नहीं करना चाहिए। और क्या सीख मिली कि सबसे ज्यादा जरूरी सामान्य बुद्धि होती है, जिसका प्रयोग हमेशा करना चाहिए, जैसे कि Gorukhi ने किया। कहानी अच्छी लगी ना? लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। हर सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को मैं अम्मू कहानी सुनाने आती हूँ। कहानी सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। अगली कहानी का इंतजार करिए। अम्मू कहती है टाटा।